हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में ssc gd result के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि 15 अप्रैल से ssc gd के फिजिकल शुरू होने वाले हैं और आज 4 अप्रैल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ssc gd के रिटन एग्जाम का रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। तो इस वीडियो में जानने वाले हैं कि ssc gd का रिजल्ट आप सभी को कब देखने को मिलेगा, फिजिकल 15 अप्रैल से शुरू हो पाएंगे या नहीं। साथ ही जानने वाले हैं कि इस बार कम नंबर वाले कैंडिडेट किस तरह से फाइनल सिलेक्शन ले सकते हैं, इसके रिलेटेड भी आप सभी को डिटेल में जानकारी मिलने वाली, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि इस बार कम नंबर होने पर भी किस तरह से आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। तो आप सभी को पता है कि ssc gd की जो 2021 में भर्ती आई थी, 2021 की भर्ती में फिजिकल के लिए जो कट ऑफ गया था और फाइनल जो कट ऑफ गया था उसमें काफ़ी डिफरेंस देखने को मिला था, 8 से 10 नंबर का डिफरेंस देखने को मिला था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि आप सभी देख सकते हैं कि ssc gd 2021 की भर्ती में जो रिजल्ट जारी किया गया था, रिजल्ट 25/3/2022 यानी कि 25 मार्च को जारी किया गया था। उसके बाद फिजिकल आप सभी देख सकते हैं कि 18/5/2022 यानी कि 18 मई से शुरू हुए थे, यानी कि फिजिकल की तैयारी करने के लिए कैंडिडेट को लगभग 2 महीने का समय मिला था। आप सभी ने देखा कि 2021 की भर्ती में फिजिकल की तैयारी करने के लिए कैंडिडेट को लगभग 2 महीने का समय मिला था, जिससे कि अधिक कैंडिडेट फिजिकल में पास हुए थे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार फिजिकल की तैयारी करने के लिए कैंडिडेट को कुछ ही दिनों का समय दिया गया है। और 2021 की भर्ती में फिजिकल के लिए वैकेंसी के 12 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया था और फिजिकल की तैयारी करने के लिए भी काफ़ी समय दिया गया था। और इस बार यानी कि 2023 में फिजिकल के लिए वैकेंसी के 8 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन होने वाला है और फिजिकल की तैयारी करने के लिए भी बहुत ही कम समय दिया गया है। इसलिए इस बार फिजिकल में बहुत ही अधिक कैंडिडेट फेल होने वाले हैं, जिसके कारण इस बार फिजिकल का कट ऑफ और फाइनल कट ऑफ में आप सभी को काफ़ी कम डिफरेंस देखने को मिलेगा। अगर आपका फिजिकल के लिए इस बार जो कट ऑफ जाने वाला है उससे मात्र 1 से 3 मार्क्स भी अधिक रहेंगे और आप सभी फिजिकल पास कर जाएंगे, तो आप सभी का पूरा चांस रहेगा कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। क्योंकि इस बार फिजिकल के बाद पर सीट कंपटीशन बहुत ही कम हो जाएंगे, इसलिए अगर आप सभी का इस बार फिजिकल के लिए जो कट ऑफ जाने वाला है उससे 1 से 3 मार्क्स भी अधिक रहेंगे और आप सभी फिजिकल पास कर जाएंगे, तो आप सभी का पूरा चांस रहेगा कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस बार कम नंबर वाले कैंडिडेट यानी कि कट ऑफ के आसपास नंबर वाले कैंडिडेट का भी फाइनल सिलेक्शन होने का चांस बना रहेगा। उसके बाद physical date की बात करें तो आप सभी को पता है कि 15 अप्रैल से फिजिकल शुरू होने वाले हैं। क्या physical date आगे बढ़ सकते हैं या नहीं, तो physical date कुछ दिन आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी तक 4 अप्रैल हो चुके हैं और अभी तक रिजल्ट जारी नहीं किया गया है, तो कुछ दिन physical date आगे बढ़ सकते हैं। अगर रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट आप सभी को 3 से 4 दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा।
तीन से चार दिनों के अंदर आप सभी को ssc gd का रिजल्ट कंफर्म देखने को मिल जाएगा और physical date कुछ दिन आगे बढ़ने का चांस है। ये टेंटेटिव डेट है, तो हो सकता है कि रिजल्ट डिले होने के कारण कुछ दिन आप सभी का physical date आगे बढ़ सकता है और रिजल्ट आप सभी को तीन से चार दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए आज का अपडेट समाप्त करते हैं। ssc gd result के रिलेटेड जैसे ही कॉल लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का अपडेट समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।